नमस्कार दोस्तों, मैं RahulShastri स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों, अपनी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। आज हम ग्रहों की दृष्टि के बारे में चर्चा करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझा रहा हूं। हमने अब तक कवर कर चुके हैं बारह राशियों के बारे में, ग्रहों के बारे में, बारह भाव से क्या विचार किया जाता है, ग्रहों के तत्व, ग्रहों राशियों के सहभाव, राशियों के तत्व, और साथ ही साथ इसके बाद हमने चर्चा करी ऊंच और नीच के ग्रह, ग्रहों की डिग्री, ये तमाम जानकारी हमने पिछले कुछ वीडियो के अंदर कवर करी। आज हम ग्रहों की दृष्टि के बारे में चर्चा करेंगे और इसके बाद हम डायरेक्ट kundli analysis करना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों, डायरेक्ट अगर इस वीडियो पे आप आ गए हैं तो कुछ पिछली वीडियो जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको आसानी से चीज समझ में आ जाए। ये जो मैंने चैनल स्टार्ट किया है, मेरा सिर्फ उद्देश्य ये है कि आपको आसानी से सरल तरीके से मैं समझा सकूं कि कुंडली कैसे देखते हैं, कैसे एनालाइसिस करते हैं। तो स्टेप स्टेप बाय स्टेप हम चल रहे हैं। तो देखिए, ज्योतिष के अंदर टोटल नौ ग्रह होते हैं। हर ग्रह की कोई ना कोई दृष्टि होती है। दृष्टि से पहले आप समझ लीजिए दृष्टि का महत्व और क्या होती है दृष्टि। उससे पहले आप समझ लीजिए कुंडली के बारह भाव। कुंडली के अंदर बारह भाव होते हैं। पहला भाव लगन, दूसरे को धन भाव, तीसरे को पराक्रम भाव माना जाता है, चौथे को सुख भाव, पांचवें को संतान भाव, छठे को ऋण भाव, सातवां जो है विवाह का विवाह भाव बोलते हैं, आठवां जो है दाम्पत्य भाव भी बोलते हैं सातवें को, आठवां भाव मृत्यु भाव बताया जाता है, नौवां भाव भाग्य का, दसवें भाव कर्म भाव, ग्यारहवां लाभ भाव और बारहवां मोक्ष भाव। ये टोटल बारह भाव। इन बारह भाव से बहुत कुछ विचार करते हैं। मोटे तौर पे मैंने आपको समझा दिया किस भाव को किस नाम से समझा जाता है। पहले भाव को लगन भी बोल सकते हैं, पहला भाव भी बोल सकते हैं। इसी प्रकार आप दूसरे भाव को द्वितीय भाव भी बोल सकते हैं, धन भाव भी बोल सकते हैं, दूसरा भाव भी बोल सकते हैं। अब आप जानते हैं कि टोटल जो होते हैं वो नौ ग्रह होते हैं, तो हर ग्रह की कोई ना कोई दृष्टि होती है। तो सबसे पहले हम सूर्य से विचार कर लेते हैं। देखिए, सूर्य जहां पर बैठेंगे वो अपनी सातवीं दृष्टि डालेंगे। तो सपोज करो सूर्य अगर यहां पे लगन में बैठे हैं, यहां पे सूर्य बैठे हैं, तो सूर्य जहां बैठे हैं यहां का भी प्रभाव देंगे और जहां उनकी सातवीं दृष्टि जाएगी वहां का भी प्रभाव जाएंगे। तो देखिए, यहां से अगर बैठेंगे तो जहां ग्रह बैठते हैं वहीं से गिनना स्टार्ट करते हैं। तो एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सातवीं दृष्टि लगन में होकर विवाह जीवन पे उनकी जाएगी। जहां पे भी बैठेंगे, अगर सूर्य यहां पे बैठे हैं तो सातवीं दृष्टि, सुख भाव में बैठे हैं तो कर्म भाव में उनकी सातवीं दृष्टि जाएगी। यानी सूर्य के पास सिर्फ एकमात्र दृष्टि है, एक दृष्टि सातवीं।
अब यहाँ पे वो अच्छे या बुरे फल ये होंगे कुंडली में जब हम देखेंगे, सूर्य अगर अच्छे हैं तो जहाँ बैठे हैं वहाँ के अच्छे रिज़ल्ट देंगे, और जहाँ पे उनकी दृष्टि डाली यानी दो जगह के वो फल देंगे, जहाँ बैठे हैं और जहाँ पे उनकी दृष्टि गई। अब वो अच्छे हैं, कुंडली के अंदर कारक है तो अच्छे फल मिलेंगे, इसी के विपरीत कुंडली में अगर खराब है, मारक है, तो जहाँ बैठे हैं और जहाँ वो दृष्टि डाल रहे हैं वहाँ उस भाव से रिलेटेड वो खराब फल देंगे। कब? अपनी दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा के अंदर। जब हम kundli analysis करेंगे बारीकी से समझेंगे। आज सिर्फ और सिर्फ ग्रहों की दृष्टि का महत्व। चंद्रमा, चंद्रमा सुख का कारक चंद्रमा, माता का कारक चंद्रमा, मन का कारक चंद्रमा, उसको भी एक दृष्टि मिली है सातवीं। यानी चंद्रमा कहीं पे भी अगर बैठे हैं, यहाँ पे बैठे हैं चंद्रमा, तो अगर यहाँ पे बैठे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, अपने अपोजिट सातवीं दृष्टि यहाँ पे पड़ेगी। धन भाव में बैठ के मृत्यु भाव के भी वो फल देंगे, आठवें भाव के भी। तो चंद्रमा के पास भी एकमात्र दृष्टि। अगर हम बात करते हैं बुध की, तो बुध के पास भी एक दृष्टि है, कौन सी? सातवीं। यानी अगर बुध लाभ भाव में बैठे हैं तो वो लाभ के तो फल देंगे ही देंगे। अगर आप यहाँ से गिनोगे एक दो तीन चार पांच छह सात, तो संतान भाव के भी वो रिजल्ट देंगे। तो जहाँ ग्रह बैठता है वहाँ के रिजल्ट देगा, जहाँ पे उसकी दृष्टि गई सातवीं वहाँ के वो रिजल्ट देगा। बुध की मैं बात कर रहा हूँ। अब ये रिजल्ट कब मिलेंगे? बुध की दशा अंतर्दशा में। अच्छे या बुरे ये डिपेंड करता है कि बुध कुंडली के अंदर अच्छे हैं या खराब हैं, मारक है या कारक है। मारक है तो नेगेटिव फल मिलेंगे, पॉजिटिव है तो अच्छे फल मिलेंगे। अब आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम चर्चा करेंगे शुक्र के ऊपर। शुक्र की भी एकमात्र दृष्टि सातवीं, उनके पास भी एक दृष्टि है सातवीं, उनकी भी सिर्फ और सिर्फ एक दृष्टि है। अब शुक्र अगर मान लो कहीं पे भी बैठे हैं, अगर संतान भाव में बैठे हैं शुक्र, तो संतान भाव के तो वो रिजल्ट देंगे एक दो तीन चार पांच छह सात, सातवीं दृष्टि लाभ भाव के ऊपर। जहाँ पे भी कोई ग्रह बैठता है वहीं से गिनते हैं, तो वो पांचवें भाव के भी फल देंगे, ग्यारहवें भाव के भी फल देंगे। खराब या बुरे ये डिपेंड करेगा शुक्र कुंडली के अंदर अच्छे हैं या बुरे। अब ये सूर्य, चंद्र, बुध और शुक्र, ये चार ग्रह ऐसे हैं जिनको सिर्फ एक ही दृष्टि, एक ही दृष्टि मिली। अब यहाँ से आपको थोड़ा समझना है। मंगल, मंगल की तीन दृष्टि होती है, चौथी, सातवीं और आठवीं। इसका मतलब ये हुआ, फॉर एग्जाम्पल अगर मंगल लगन में बैठे हैं तो यहाँ से अगर आप गिनोगे एक दो तीन चार, तो यानी मंगल इस भाव के भी रिजल्ट देंगे, यहाँ से सातवीं दृष्टि जाएगी विवाह भाव पे, सुख भाव के भी रिजल्ट देंगे, और आठवें भाव अष्टम भाव के भी वो फल देंगे। यानी एक साथ साथ चार भाव को वो कंट्रोल करेंगे, पहला, चौथा, सातवां, आठवां, जहाँ बैठे हैं वहाँ के फल देंगे, जहाँ दृष्टि डाल रहे हैं वहाँ के वो रिजल्ट देंगे। तो एक साथ साथ चार भाव को।
तो अगर अच्छे हैं तो इन भाव से रिलेटेड अच्छे फल मिलेंगे, खराब है तो इन भाव से रिलेटेड खराब फल मिलेंगे। जैसे लगन में बैठे हैं, आपकी पर्सनैलिटी को देख रहे हैं, चौथा भाव पैतृक संपत्ति सुख को देख रहे हैं, सातवां वैवाहिक जीवन को देख रहे हैं, आठवां भाव कष्ट मृत्यु को देख रहे हैं। तो इन भाव से रिलेटेड अच्छा फायदा, अगर खराब हुए तो इनसे रिलेटेड बेकार फायदा। ये कुंडली जब एनालाइज करेंगे, जब हम अगली वीडियो में हम इसको देखेंगे। इसी प्रकार गुरु की जो तीन दृष्टि होती है, पांचवी, सातवीं और नौवीं, इसका मतलब यह है कि गुरु अगर लगन में बैठे हैं तो यहीं से आप गिने तो गुरु यहाँ पे बैठने के बाद पहले भाव के तो फल देंगे ही देंगे, क्योंकि वहां पे बैठे हैं। तो पहली दृष्टि पांचवी, यानी पांचवी पहली दृष्टि, दूसरी सातवीं और तीसरी नौवीं। तो यहां से अगर आप गिनोगे एक दो तीन चार पांच, यानी लगन के देंगे, विवाह जीवन, वैवाहिक जीवन के सातवें सप्तम भाव के देंगे और नवम भाव यानी भाग्य को भी वो देखेंगे। तो टोटल चार जगह को वो कंट्रोल करेंगे और वो कहीं पे भी बैठेंगे। अगर यहां बैठेंगे तो यहां से पांचवा भाव मृत्यु का होगा, यहां से दसवां भाव कर्म को देखेंगे और बारहवें भाव पे अपनी नजर डालेंगे। तो जहां जहां से बैठेंगे, जहां बैठेंगे वहां से उनकी दृष्टि गिन लेंगे। अब दोस्तों आगे चलते हैं शनि। शनि की होती है तीसरी, सातवीं और दसवीं। इसका मतलब यह है, शनि को भी लगन पे ले लेते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आए। तो शनि में अगर लगन में है शनि, तो यहां से अगर हम देखेंगे तो तीसरी पराक्रम पे जाएगी और इसके बाद सातवीं, ग्रहों की एक दृष्टि सातवीं तो सबकी होती है, और उसके बाद दसवीं जो माफ कीजिए जो उनकी तीसरी दृष्टि वो दसवीं होती है। तो पराक्रम को देखेंगे, जहां बैठे हैं लगन पे तो बैठे ही हैं वो, और सातवें भाव को देखेंगे और साथ ही साथ दसवें भाव को देखेंगे। तो इनसे अगर अच्छे हैं तो इनसे रिलेटेड अच्छे फायदे, और खराब है तो इनसे रिलेटेड खराब फल मिलेंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं, गुरु की जो दृष्टि होती है वो अच्छी मानी जाती है, सौम्य ग्रह है वो। वो आपको ऐसा समझ लीजिए कि जो गुरु की जो दृष्टि होती है वो औषधि प्रदान करती है, और शनि की विच्छेदात्मक होती है, बिगाड़ने वाला काम करती है, नाश की होती है। बट ये डिपेंड करेगा कि कुंडली में अच्छे हैं या बुरे, और दूसरी भी बहुत सारी चीजें देखी जाती है। अब हम आगे चलते हैं, राहु की बात करें। राहु और केतु दोनों की पांचवी, सातवीं और नौवीं, दोनों की गुरु के समान पांचवी, सातवीं, नौवीं, यानी राहु केतु अगर यहाँ पे लगन में बैठे हैं, लगन में बैठे हैं तो यहाँ से पांचवी संतान को देखेंगे, विवाह जीवन को देखेंगे और भाग्य को देखेंगे। इसी प्रकार एक एग्जाम्पल दूसरा ले लेते हैं। अगर राहु केतु कर्म में बैठे हैं तो यहां से धन को देखेंगे, भाव को, और यहां से फिर सुख को देखेंगे और षष्ठम भाव को भी वो देखेंगे। तो पांचवी, सातवीं, नौवीं राहु केतु की तीन। तो कहने का मतलब यह कि सूर्य, चंद्रमा, बुध और शुक्र इनको एक एक दृष्टि मिली है। मंगल, गुरु, शनि, राहु, केतु इनको तीन दृष्टि मिली है। इसका मतलब ये बिल्कुल मत मानिएगा कि जिनको एक दृष्टि मिली है वो कम भाव को कंट्रोल कर रहे हैं, उनका इतना असर नहीं होगा, हर ग्रह का बहुत ज्यादा असर है। हम धीरे धीरे जब हम कुंडली एनालिसिस करेंगे तो इसके इस बारे में पूर्ण रूप से विचार करेंगे। तो दोस्तों बहुत सरल तरीके से कम शब्दों में स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताने की कोशिश करी। अब हम डायरेक्ट kundli analysis करेंगे। अगली जो हमारी वीडियो होगी उसमें हम kundli analysis करेंगे। हालांकि अब भी बहुत सारे महत्वपूर्ण टॉपिक है, जैसे षडबल हुआ, सूर्य से हर ग्रह एक एक डिग्री के अंदर अस्त हो जाता है, दशा कैसे निकालते हैं। पर पहले हम kundli analysis करेंगे क्योंकि मुझे पता है कौन सा टॉपिक कहां कवर करना है, और उसके बाद तुरंत फिर आपके अंदर एक जिज्ञासा होगी जानने की, वो फिर हम तीन वहां पे कवर करेंगे और फिर एक पूर्ण रूप से आपके बेसिक फंडामेंटल क्लियर हो जाएंगे। फिर हम योग के बारे में आगे बात करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।